गोर से देखें इन चेहरों को, इनके बीच की जिग्यासा को, दुनिया में कहीं भी चाहे कोई भी प्राकृतिक आपदा हो या इनसानी शरारत, ये पहुंची जाते हैं और घर पर कहकर आते हैं कि इंतजार ना करना, आप चाहे इन पर इतबार करें या ना करें, पर ये करें आपके लिए लड़ेंगे, आपकी मौत आपसे आगे होकर मरेंगे, इनको कोई फिकर नहीं कि क्या सजा होगी, क्योंकि ये पताएं क्या मानते हैं कि इसमें उसकी रजा होगी, कभी आतंकवादी, कभी बावी, लेकि करें भी जा, ये बगावत इनके खून में है, वो खून जिसने मिट्टी में गोलियां बूई थी, वो खून जो जलियां वाले बाग में दिखा था, वो खून जो सिर चड़ा और साथ समंदर पार किताब में पिस्टॉल बनकर पहुँचा, वो खून जिसने फासी के फंदे को चूम कर गले लगाया, जिसने आरियों के नी बैट गया, चाननी चौक में सीस देकर, चमकौर में तीरों की बारिश में भेगते हुए, आकर खड़ा हुआ सरहंद के उस नीव उपर, जिस पे उब रहा इंसानियत का महलुआ। आईए जरा देखें तो सही, ये जो पीते कुछ समय से सडकों पर घूम रहे हैं, ये असल में हैं कौन। इन माताओं के इतनी कौन सी मजबूरी थी, कि वो भी साथ चल पड़ी। ये मजबूरी इनके जाकते जमीर की है, इनकी पवित्र कोक की है, जिन में से दुनिया के तमाम योद्धाओं ने जन लिया। भला ये घर पर कैसे रह सकती थी। इन्ही में से जन में थे आनंदपूर की धर्ती से सिर मांगने वाले और सिर देने वाले। इन्ही में से जन में वो योद्धा जो पैदा तो अलग-अलग गर्ब से हुए, लेकिन आखिर में अपनी सबसे प्यारी मां धर्ती की कोक हमें समा गए। ये वही हैं जो रक्षा करते हैं। चाहे अधिकारों की हो या सरहदों की। दौनों तरफ एक ही बिदा के बेटे हैं। दौनों अपने अपने फर्ज निपा रहे। अगर कुछ बीच में है तो बुरी सोच की सरकारों के बेरिकेट्स। इनका इतिहास पढ़ने पर पता चलता है कि पहली बार पागी नहीं हुए। जब जब हक और सच के लिए आवाज उठाने की ज़रूरत पड़ी। ये सब अपनी अपनी जगे आगे आकर लड़े हैं। ये लोग जिनकी भाषा, बहरावाद, तेवहार और संस्कृती तो अलग हो सकती है। लेकिन अंदर की आग एक ही है एक अच्छी देश के निर्मान का सब्मा। जिनका सबसे पहला धर्म हो इनसानियत। ये वही हैं जो मौत को सामने देखकर हसास कर जैकारे लगाते हैं। गोरे तो इस देश से चले गए लेकिन अपनी सूच इन कुरसियों के आसपास ही कहीं छोड़ गए। जिन पर बैटने वाले चेहरे तो बदलते हैं। लेकिन लोगों को बाट कर राज करने की बुरी नियत नहीं बदलती। लेकिन ये कैसे लोग हैं। जो हर बार इस बटवारे को गिरेबान से पकड़ लेते हैं। पानी के मसले पर बाटे हुए। आज जमीन के मसले पर कंधे से कंधा मिलाकर लड़ रहे हैं। इनके माथे की लकीरों में तवारीख लिखी गई है। इन्हें सिर्फ जुर्या समझने की अलती ना कर लेना। इन आँखों ने अपने हातों से तयार कर बेटों को मौत की वरात भेजा है। वो आँखें जिन्होंने आजादी के सपने देखें। जो दंग रह गई। जब शीशम की चमकदार कुर्सियों पर बैठे मखमल के कुर्तों ने आजादी के नाम उजड़ जाने का शाही फर्मान जारी कर दिया। सिर्फ हाथ बदले हैं। तयार आज भी वही है। चोटें आज भी वही है। लेकिन इन भले मानसुने उजड़ कर भी पता है क्या कहा। नानक नाम चड़दी कला। तेरे भाने सर्बत का भला। इश्वर के रजा को सबसे जादा मानने वाले किसान। सब कुछ यही तो पाल रहे हैं। इन फसलों को तुम्हारी नसलों को गरीबी से मर रहे आम इनसान को। प्रिष्टा चार से बड़े हुए पेट को। इमान को बे इमान को इनसान को शैतान को बे जुबान को। हिंदो, सिक, हिसाई, मुसल्मान को। सब को यही तो पाल रहे हैं। इसी लिए तो इन्हें अंदाता कहा जाता है। लेकिन अफसोस। आज जब यह अंदाता अपने वजूद के लिए जर्द रातों में घर परिवार छोड़कर जड़कों पर उत्रा तो उची छतों वाले कमरों में हीटर ओन कर गर्म रजाई में बैठकर लोग इनको अतंगवादी कह रहे हैं। अगर अपनी आजादी, इनसानियत और सब के भले की बात करना आतंगवादी होना है तो माफ कीजिएगा। पर कोशिश करना की ऐसे आतंगवादी बन सके। जो मारते हैं दिलों के नफरत को। उच नीच के फर्क को, गरीब और अमीर के बीच के फासले को। पर हाँ मरने से याद आया। मौत केवल शरीरों की नहीं होती। शीशे के सामने खड़े होकर आँखों में आँखें डाल कर देखेगा। कहीं अंदर कुछ मरा तो नहीं हुआ। सब्सक्राइब रखें सामने लिच सब्सक्राइब तो लिच गोड़े. कर दो कर दो कर दो कर दो